बहेती साहब खोलो आप, आता हूं आपके पास। कैसे लग रहे हैं नंबर्स?
आशीष, नतीजे अच्छे हैं, कोई कंप्लेन नहीं। बस अब अगर आप बड़ा पॉजिटिव सरप्राइज एक्सपेक्ट कर रहे थे वो नहीं आया है। मार्केट जो एक्सपेक्ट कर रहा था वही कंपनी ने डिलीवर किया है। 3.8% तक की डॉलर रेवेन्यू ग्रोथ है। मुनाफा हालांकि हमारी उम्मीद से थोड़ा सा कम है, लेकिन वहां पर भी करीब 2% की ग्रोथ देखने को मिली है। इंपॉर्टेंट रहता है कंपनी का मार्जिन्स, मार्जिन्स में कोई बदलाव नहीं, 21.1% पर जस के तस रखने में कामयाब है कंपनी। एक्सपेक्टेशन थी 21.3%, 34% के आसपास नया नंबर आएगा। कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ के पैमाने पर कंपनी ने जो पिछले क्वार्टर में किया था इंडस्ट्री से बेहतर प्रदर्शन, वो इस बारी भी हुआ है। 3.1% तक की कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ है, 3% का अनुमान था, तो ये भी उम्मीद को मुताबिक ही है। कंपनी ने अपना एज एक्सपेक्टेड रेवेन्यू गाइडेंस भी बढ़ाया है, 3.75% से 4.5% पर आ रहा है, जो पहले 4 से 5% के आसपास था, तो ये भी एक पॉजिटिव ही है। साथ ही साथ कंपनी ने कहा है कि 20 से 22% तक के ऑपरेटिंग मार्जिन्स को वो बरकरार रखेंगे, उसमें कोई बदलाव नहीं है। जो बड़ी डील्स है उसकी टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू 2.4 बिलियन डॉलर पर आई है इस पर्टिकुलर क्वार्टर में। कंपनी ने साफ कहा है कि देखिए बीएफएसआई सेगमेंट अच्छा कर रहा है, कैपिटल मार्केट से बेहतरी देखने को मिल रही है, कार्ड पेमेंट बिजनेस अच्छा कर रहा है, लेकिन दूसरे सेगमेंट्स में इतना खास पिकअप नहीं देखने को मिला है। हालांकि कंपनी ने जरूर कहा कि यूएस में स्पेशली फाइनेंशियल सेगमेंट में वो डिस्क्रिशनरी स्पेंड्स वापस लौटते देख रहे हैं और वो एक पॉजिटिव जरूर है। आ, डिस्क्रिशनरी स्पेंड्स अभी भी कंस्ट्रेंड है रिटेल बिजनेस में, हाईटेक बिजनेस में। साथ ही साथ कंपनी ने कहा है कि थर्ड और फोर्थ क्वार्टर में वेज हाइक लेंगे, लेकिन उसका मार्जिन पर कोई असर नहीं पड़ेगा क्योंकि वो फैक्टर इन कर लिया है कंपनी ने, इसीलिए 20 से 22% की रेंज उन्होंने मार्जिन गाइडेंस मेंटेन किया है। ऑनबोर्ड करने वाले 15,000 से 20,000 कर्मचारी एफ आई ट्वेंटी फाइव में, ये की हाईलाइट्स है कंपनी की तरफ से।
बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं, पर जैसा एक्सपेक्ट करा था वैसे ही नतीजे हैं। बहेती साहब इसमें कह लीजिए फायरवर्क्स मिसिंग है। अगर तो भाव जो स्टॉक चले चले जा रहा था कुछ पॉजिटिव सरप्राइज एक्सपेक्ट कर रहा था वो नहीं आया है। पर इसका मतलब ये नहीं कि चार्ट्स बिगड़ गए या जो भी, आपको तो स्ट्रेंथ दिख रही होगी चार्ट्स पे। क्या करोगे आप अगर डिसअपॉइंटमेंट आता है, अगर तो ये थोड़ा बहुत ठंडा खुलता है तो?
जी आशीष जी, स्ट्रेंथ काफ़ी बनी हुई है और जिस हिसाब से इसने कल भी ऑलमोस्ट चालीस पॉइंट का निफ्टी में पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन दिया था, अपने ऑल टाइम हाई क्लस्टर पे ट्रेड जाके क्लोज दिया है, तो प्री पोजिशनिंग नंबर से पहले कुछ ज़्यादा ही स्ट्रांग बन चुकी है और हमें लग रहा है कि शायद इसके कारण आज एक प्रॉफिट टेकिंग देखने मिलेगी।
हम्म।
लेकिन आ, हमारी सलाह रहेगी कि इन्फी में आ, ना ही बॉटम फिशिंग करने की कोशिश करें, ना ही इसे शॉर्ट करें इन लेवल्स पे। आ, अगर जो इन्फी में गिरावट देखने मिलती है तो उसका स्पिल ओवर इफेक्ट Wipro में भी देखने मिलेगा और यहाँ पे हमें लग रहा है चार्ट्स खराब ही बने हुए हैं, जहां हम देख रहे हैं most of the large cap ITs वो अपने ऑल टाइम हाई ट्रेजेक्टरी में ट्रेड कर रहे हैं। Wipro अभी भी काफी नीचे है अपने ऑल टाइम हाई ट्रेजेक्टरी से और कल भी इसकी जो क्लोजिंग थी वो फिफ्टी टू ट्वेंटी डेमा से नीचे थी, तो यहाँ एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढी जा सकती है।
तो अगर इन्फी की जगह Wipro में शॉर्ट किया जा सकता है, 535 का एक स्टॉप लॉस लगाकर यहाँ बिकवाली की सलाह रहेगी। हमें लगता है इसमें 515 तक का जोन देखने मिल सकता है।
ओके, ठीक है, Wipro पे टेक्निकल सेल हो गया। आ, लेकिन मैं पता नहीं, मैं एक चीज़ जो सोच रहा था Wipro को पढ़ पढ़ रहा था मैं जितना, उसमें जो एक चीज़ में निकल कर आई, क्योंकि नई मैनेजमेंट है, हो सकता है वो थोड़ी कंजर्वेटिव हो रही हो, ये पॉसिबिलिटी है। और Wipro में एक चीज़ जो फेवर में है वो है valuation comfort compare to other large cap IT. अब Wipro एक तो चला चला ही नहीं है Wipro एक्चुअली। अगर आप Wipro का चार्ट देखें, बाकी स्टॉक्स तो फिर भी काफ़ी चले, आप Wipro का चार्ट देखें तो Wipro चला नहीं उस हिसाब से। तो मैं मेरा ये मानना है आशीष कि अगर आप एक इन्वेस्टर की तरह सोच रहे हैं ना, Wipro एक ऐसा स्टॉक हो सकता है जिसमें आप मौके खोज सकते हैं लोअर लेवल पर, क्योंकि मेरा ये मानना है कि नंबर्स ठीक ठाक थे, प्लस मैनेजमेंट की जो कमेंट्री है वो थोड़ा सा, जो पहले Infosys कमेंट्री हुआ करती थी ना, अंडर प्रॉमिस ओवर डिलीवर, शायद ये वाली जो नई मैनेजमेंट आई है शायद उस तरीके से सोच रही है। इसका आपको एविडेंस मिलेगा अगले क्वार्टर के नंबर में। अगले क्वार्टर के नंबर में अगर जो उन्होंने कमेंट्री दी उससे बेटर नंबर आ गए तो वो मेरा जो थीसिस है वो कंफर्म होगा। लेकिन ये हाँ, मुझे ये लगता है कि एक एज एन इन्वेस्टर शायद मौके ढूंढे जा सकते हैं Wipro में।
हाँ भैती साहब से Infosys पूछा तो उन्होंने Wipro भी बता दिया। मैं कहने वाला था रुको जरा, ठहरो, अभी Wipro के नतीजे तो आकलन कर लूं मैं। हर्षदा जी, Wipro के नंबर्स कैसे? चार्ट्स आपने समझ लिए ऑलरेडी, Wipro के हो गए, नंबर्स कैसे?
के फ्रंट पर आशीष, आईटी रेवेन्यू करीब 1.4% बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, बाईस हज़ार एक सौ छियानवे करोड़ पर आया है। आप ध्यान दीजिएगा, इनका डॉलर रेवेन्यू में आईटी रेवेन्यू ग्रोथ करीब 1.3% क्वार्टर ऑन क्वार्टर बढ़ी है, 2660 मिलियन डॉलर। ये इनफैक्ट दो हज़ार छह सौ इक्यावन मिलियन डॉलर का अनुमान था, तो वहां पर एक हल्का सा बीट जरूर देखने को मिला है। मार्जिन 16.8% पर है, ये एक बड़ा पॉजिटिव है जहां पर अनुमान 16.5% के मार्जिन का था। साथ ही साथ कंपनी ने कहा है कि highest ever large deal bookings पिछले 10 क्वार्टर्स में कंपनी ने दिखाई है 1.5 बिलियन डॉलर के आसपास। इनकी भी कांस्टेंट करेंसी रेवेन्यू ग्रोथ अगर आप ध्यान दें 0.6% पर आई है, जहां पर अनुमान 0.1% का था, तो ये एक पॉजिटिव है। लेकिन कंपनी इतनी कॉन्फिडेंट नहीं है थर्ड क्वार्टर को लेकर, और शायद ये जो थर्ड क्वार्टर की सीजनैलिटी हो सकती है वो भी इस गाइडेंस में रिफ्लेक्ट हो रहा है। Q3 के लिए कंपनी कह रही है दरअसल ये जो माइनस टू से जीरो परसेंट तक की ग्रोथ देखने को मिलेगी। एक्सपेक्टेशन थी point negative point five to one point five, one and half percent तक की ग्रोथ नजर आएगी। आईटी सर्विसेज रेवेन्यू 2607 मिलियन डॉलर से 2660 मिलियन डॉलर के बीच कंपनी डिलीवर करेगी। बीएफएसआई लगातार थर्ड क्वार्टर कंसेक्यूटिव ग्रोथ देखने को मिल रहा है वहां पर। साथ ही साथ कंपनी ने कहा है कि अगर 19 लार्ज डील विंस हैं वो largely cost optimization, vendor consolidation, modernisation और क्लाउड ऑपरेशंस वाली डील्स इनके हाथ लग रही हैं।
ये आईटी का मजा है, ऐसे बड़े बड़े नाम आते हैं, आप लोग घर पे बैठे डरिएगा मत।
नंबर अच्छे हैं वैसे Wipro के, बस दिक्कत ये आ गई गाइडेंस गड़बड़ा गई, तो फिर से नो ग्रोथ या निगेटिव ग्रोथ का क्वार्टर शायद हमारे सामने खड़ा है, ये एक प्रॉब्लम। सनी जी आ गए तीनों आईटी दिग्गज के नंबर्स। सिर्फ Q2 के परफॉर्मेंस पे देखूं तो शायद सबसे अच्छा पॉजिटिव सरप्राइज Wipro का है, उसके बाद Infosys का और डिसअपॉइंटमेंट टीसीएस से आया। ये Q2 की परफॉर्मेंस की बात कर रहा हूं, पर आपने नतीजे देख लिए, कमेंट्री सुन ली, गाइडेंस समझ ली, आप लोग का पैकिंग ऑर्डर क्या है इन्वेस्टमेंट के लिहाज से?
अगेन अगर मैं टीयर वन कंपनीज की बात करूंगा तो डेफिनेटली Infosys रहेगा, क्योंकि कहीं ना कहीं गाइडेंस का जो अपग्रेड आया है, हालांकि स्टॉक में एक अच्छा खासा रनअप हुआ है, तो बाय ऑन डिप की रणनीति रहेगी Infosys में, followed by Wipro and then HCL Tech and TCS.
Infosys pecking order में सबसे पहला, ये होता है ब्रोकर्स का भरोसा, एनालिस्ट का भरोसा हमेशा रहा है। उसके बाद Wipro है, और मैंने जो सीक्वेंस पूछा था उसमें टीसीएस तीसरे पायदान पे इस समय। पैकिंग ऑर्डर मतलब क्या पहले पिक एंड चूज करोगे, ज्यादा किस पे भरोसा बढ़ रहा है। एचसीएल टेक तो मैंने पूछा।